Good morning friends, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल shashi Lodhi vlogs में। और आप सब कैसे हो यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज मैं आपके लिए कुछ ख़ास tips लेकर आई हूँ। जो भी tips आपको अच्छा लगे वह मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। तो चलिए, सबसे पहला हमारा टिप है ये शर्ट के बटन से लेकर। क्या होता है, कभी-कभी हमारी ये शर्ट नई नई आती है तो इनके होल्स ना काफ़ी छोटे होते हैं, तो हमें ना इनको बटन लगाने में भी काफ़ी दिक्कत होती है, या फिर नेल्स हमारे होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, तो उस वजह से भी हमें ये बटन्स लगाने में प्रॉब्लम आती है। तो इस तरह से आप एक सेफ्टी पिन लीजिए और सेफ्टी पिन की मदद से बटन को आसानी से लगा सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। इस तरह से सेफ्टी पिन को होल में डालना है और फिर बटन में अच्छे से पिरो लेना है और आहिस्ता से धीमे से अच्छे से निकाल लीजिए। धीमे से निकालिए, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। धीमे से निकालेंगे, दो सेकंड लगेंगे, दो सेकंड में ही आपका बटन लगकर रेडी हो जाता है। ये टिप ज़रूर अपना कर देखना, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। नेक्स्ट टिप हमारा ये कुकर से है। आ, इस तरह के कोई भी बर्तन होते हैं तो क्या होता है ना, नट्स इनके बहुत जल्दी लूज हो जाते हैं, ढीले हो जाते हैं। तो ये स्क्रू है हमारे पास। अगर आपके पास कभी स्क्रू ना हो या फिर नहीं मिल रहा है तो इस तरह से कोई भी आ, स्पून ले सकते हैं, या इस तरह से कोई भी इसका बैक हो, कोई भी बर्तन हो जिसका इस तरह से नुकीला हो पीछे साइड या आगे साइड का, कोई भी मतलब नुकीली चीज़ लेना है आपको इस तरह से, और उससे आपको स्क्रू को कस लेना है। और उससे कसेंगे स्क्रू को तो आपका अच्छे से स्क्रू बिल्कुल पूरी तरह से फिट हो जाएगा, कसकर रेडी हो जाएगा। ये देखिए, मैंने स्पून से कसा है और कितने अच्छे से हमारा ये स्क्रू टाइट हो चुका है, बिल्कुल नहीं हिलना है। बस एक बात का ध्यान रखना, इस तरह से नुकीली ही चीज़ लेना है आपको। और नेक्स्ट पे हमारी ये बोतल से लेकर क्या होता है ना, अब सर्दी आ रही है तो डेली में हमें इन बोतलों को यूज़ करना होता है गर्म पानी के लिए। तो इसमें क्या होता है ना, बैड स्मेल आने लगती है कुछ समय के बाद। तो आपको क्या करना है, बस आपको एक तीली जलानी है। कोई भी आप माचिस ले लीजिए, आपके पास जो भी माचिस हो उसकी एक तीली जला के और अच्छे से बुझाना है और बुझा के सीधा इसमें डाल देना है। और बोतल पूरी तरह से हमारी सूखी होना चाहिए, गीली बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इसका धुआं नहीं निकलने देना है, सिर्फ बुझाना है तीली और तुरंत डाल देना है। और पाँच मिनट के लिए इसका धुआं अंदर रहने दीजिए बोतल बंद करने के बाद। और फिर देखना पाँच मिनट बाद बोतल का ढक्कन खोल के आपकी जो बैड स्मेल आ रही थी वो पूरी तरह से निकल जाएगी।
नेक्स्ट टिप हमारी ये नेल पेंट से क्या होता है, हमारे उंगलियों में ये नाखून के पास ज़्यादातर कोई भी फंगस लग जाता है या फिर स्वेलिंग आ जाती है, हमारे उंगलियों में ही ज़्यादातर ऐसे ऐसा होता है। तो वहाँ पर आपको कोई भी नेल पेंट लगा लेना है और एक दिन के लिए छोड़ दीजिए, पूरी तरह से हमारी जो उंगली में फंगस होती है या स्वेलिंग होती है पूरी तरह से गायब हो जाएगी। नेक्स्ट टिप हमारा ये वायर से लेकर है। वायर को फोल्ड करके रखना है, लेकिन ये टाइट है तो इसको अच्छे से टाइटली बांध भी नहीं सकते, तो आपको इस तरह से अंटे इसी वायर के लगा देना है। दो एक अल्टे लगाइए, पूरी तरह से सेट हो जाता है। अगर नहीं लग रहा है अल्टे तो ये देखिए इस तरह से दो एक वायरों के बीच में से इस तरह को निकाल देना है और पूरी तरह से हमारा वायर सेट होकर रेडी हो जाता है। कोई वायर बांधने की भी ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आप अल्टे लगा दीजिए, पूरी तरह से सेट हो जाएगा, बिल्कुल भी निकलेगा नहीं हमारा वायर। और इस तरह से आप एक जगह पर फिक्स करके रख सकते हैं। नेक्स्ट टिप हमारा ये मास्क से लेकर है। आ, इस ये मास्क होते हैं ना, यूज टू यूज टू थ्रू होते हैं, तो यूज करने के बाद फेंकना ही होता है, लेकिन हम इन्हें यूज करने के बाद भी रीयूज कर सकते हैं। इनके जो अंदर की जो वायरिंग होती है इनको निकाल लेना है और इनसे हमें किसी भी तरह के हमारे हेडफोन्स होते हैं या वायर्स होते हैं जो बिखरे पड़े होते हैं या हम ट्रैवलिंग में जा रहे हैं, तो इस तरह से आप घड़ी करिए वायर की और इसकी मदद से आप अच्छे से इस तरह से, ये देखिए इस तरह से अल्टे देकर लगा लेना है। हमारा वायर पूरी तरह से फिक्स हो जाता है। और जब भी यूज करना हो तब खोलिए अल्टो को और निकाल लीजिए, और वरना इसी तरह से रहने दीजिए, पूरी तरह से फिक्स हो चुका है। और नेक्स्ट टिप हमारी इसी मास्क से लेकर है, ये है हमारा बेकिंग सोडा। खाने वाला जो मीठा सोडा होता है वो है। इसको लेना है वन टीस्पून, ज़्यादा नहीं लेना है, वन टीस्पून लीजिए और इस तरह से अच्छे से इसमें गठान लगा लीजिए। और जो ड्रोज आपके होते हैं जिनमें स्मेल आने लगती है, काफ़ी टाइम से खुले नहीं होते हैं, या फिर स्मेल किसी भी तरह की बैड स्मेल आने लगे, उसमें आपको डाल देना है। पूरी तरह से उस जगह की स्मेल चली जाएगी। अब यहाँ पर मैंने ये बॉक्स लिया है, इसमें मैं सॉक्स वगैरह रखती हूँ तो स्मेल आने लगती है, तो इसमें अच्छे से नीचे तले में इसको डाल देना है, हमारी स्मेल पूरी तरह से गायब हो जाती है। तो आज के कौन से tips अच्छे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना, सब्सक्राइब करना ना भूलना।